नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए एक seasonal plant लाया हूं और Rainy season का ये seasonal plant है दोस्तों, और इसका नाम है बालासम, गुल मेहंदी भी बोलते हैं इसको हिंदी में, और इम्पेशेंस बहुत सारा नाम है इसका। और ये देखिए डबल पेटल में आपका रेड वैरायटी, और ये दोस्तों बहुत बढ़िया फ्लावरिंग करता है आपका Rainy season में और आपका ऑटम में। तो अभी इसका फ्लावरिंग सीजन शुरू हो गया है आपका, जुलाई से ही खिल जाता है दोस्तों और नवंबर तक ये जाता है। तो अभी अगर इसका सीड आप लगाएंगे तो बहुत बढ़िया से ये उगेगा और बहुत टाइम है आपको फूल दे देगा। अभी देखिए जुलाई का सत्ताईस तारीख है और मैं सीड बहुत पहले लगाया था, करीब एक महीना पहले, और ये फास्ट ग्रोथ प्लांट होता है और बहुत जल्दी जल्दी बड़ा होता है। तो इसके केयर के बारे में थोड़ा जान लेते हैं दोस्तों। पहला बात है, ये एक इजी टू केयर प्लांट है और बिगिनर्स भी लगा सकता है, सस्ता प्लांट है। नर्सरी में अगर आप इसे लाएंगे तो बीस पच्चीस रुपया में आपको एक एक प्लांट मिल जाएगा। और सीड अगर आपके फ्रेंड के पास है तो सीड से आप ग्रो कर सकते हैं। और इसके देखिए सीड ऐसे लगते हैं, इसका फूल जब सूख जाते हैं वहाँ पे दोस्तों सीड पॉट बनता है और सीड पॉट से देखिए ये काला काला सीड सब निकलते हैं। और एक एक सीड पॉट से बहुत सारा पौधा होता है और जर्मिनेशन इसका बहुत इजी है। किसी भी सॉइल मीडिया में आप कहीं पर भी डाल दीजिए ये हो जाता है। और आपका अगर पुराना प्लांट गमले में रहता है तो नेक्स्ट ईयर वहाँ से अपने आप ये उगाता है दोस्तों सीड से। और इसका देखिए सिंगल पेटल भी आता है। ये देखिए सिंगल पेटल जो पिंक देख रहे हैं ये रोड साइड में हमारे यहाँ उग आता है और सालों साल खिलता रहता है दोस्तों। गणेश पूजा के टाइम में ये अक्सर बहुत सारा देखने को मिलता है रोड साइड में। और इसका देखिए प्लांट का हाइट है अभी आपका एक फीट, एक फीट में देखिए एक गमले में ही है बहुत सारा प्लांट और ज़्यादा क्राउडेड हो गया है। एक गमले में दो ही लगाना चाहिए। और जिसका देखिए आपका ट्रंक दिख रहा है आपको लाल, वो लाल कलर में आएगा, और जिसका वाइट दिख रहा है वो वाइट या फिर रेड और पिंक मिक्स आता है। ऐसा बहुत बाई कलर भी आता है दोस्तों इसका। और इसके लिए आप पॉट साइज ले सकते हैं आपका दस से बारह इंच। और सॉइल टाइप किसी भी सॉइल टाइप में ये हो जाता है, फिर भी आप सैंडी सॉइल लीजिए सेवेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट मिलाइए गोबर का खाद। और इसको पानी ज़्यादा पसंद नहीं है दोस्तों, पानी आप कम दीजिए। जब ऊपरी मिट्टी सूखने लगे तब आप पानी दीजिए। और इसका रूट सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग होता है और बहुत ज़्यादा रूट निकलता है ये। तो भुरभुरी मिट्टी ही इसको चाहिए दोस्तों रूट ग्रोथ के लिए। रूट ग्रोथ जितना बढ़िया होगा प्लांट ऊपर से उतना बढ़िया दिखेगा आपको। और ये दोस्तों फ्लावर एक के बाद एक खिलता रहता है, नीचे से ऊपर तक देखिए ऊपर भी बर्ड्स आ रहा है तो ऊपर तक ये खिलता हुआ आता है और ये कटिंग के थ्रू भी प्रोपागेट होता है। अगर आप इसका ब्रांच का कटिंग लेंगे और रूट हार्मोन में डिप करके लगाएंगे तो बहुत जल्दी इसमें रूट बन जाता है। और ये अभी इसका फ्लावरिंग सीजन शुरू हो रहा है दोस्तों, बहुत आगे चलेगा। और सनलाइट की बात करें तो दोपहर का सनलाइट में ये अच्छा नहीं चलता है, मॉर्निंग के सनलाइट में अच्छा चलता है। डिजीज़ की अगर बात करें तो दोस्तों डिजीज़ इसमें लगते हैं, ग्रासहोपर लगते हैं, पत्ता खा जाते हैं, कैटरपिलर लगते हैं, पत्तों को काटते हैं। तो ऐसे में आपको नीम ऑयल का स्प्रे करना चाहिए। और अगर केमिकल की तरफ आप जाएंगे तो इमिडाक्लोप्रिड बस तीन चार ड्रॉप ही एक लीटर पानी में दे के आपको स्प्रे करना होता है। ज़्यादा हार्ड डोज देना नहीं है, नहीं तो इसका पत्तों में स्पॉट आ सकता है। और ये बहुत ही नाजुक प्लांट रहता है, इसका ब्रांच भी बहुत नाजुक रहता है। और ये दोस्तों बहुत सस्ता और बहुत इजीली अवेलेबल हो जाता है। इसका सीड अगर आपके फ्रेंड के पास है तो ला के आप लगा सकते हैं। और इसका अगर आप कटिंग भी लाते हैं तो इस सीज़न में बहुत आसानी से लग जाएगा। तो दोस्तों गुल मेहंदी को लगाइए और बहुत सारा फूल लीजिए। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं दोस्तों, दोस्त के घर से मैं लाया था सीड, और सीड से देखिए जर्मिनेशन हो गया है इसका। और इसका जर्मिनेशन हंड्रेड परसेंट होता है, एक भी सीड फेल नहीं होता है दोस्तों। तो सीड भी बहुत बड़ा रहता है साइज में, सरसों का दाना जो रहता है ऐसा रहता है। और बहुत इजीली हो जाता है दोस्तों। ज़्यादा नीचे आप सीड को मत लगाइएगा, मिट्टी का ऊपरी हिस्से में ही दीजिएगा। और भुरभुरी मिट्टी में बहुत जल्दी उगाता है ये। और इसमें फर्टिलाइज़र की अगर बात करें तो फर्टिलाइज़र दोस्तों डीएपी दिया था मैं, डाई एमोनियम फॉस्फेट, बस दो दाने, दो दाने और उधर दो दाने, छः दाने ही दिया था मैं। और छः दानों में देखिए कितना कमाल है, ग्रोथ कितना बढ़िया है और प्लांट भी बहुत हेल्दी दिखता है। इसका पत्ता भी बहुत सुंदर लगता है दोस्तों। तो ये रेगुलर आपको फूल देगा और ऑफ सीजन में फूल देगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नए पौधों के साथ, नई जानकारी के साथ। नमस्कार।